नमस्कार दोस्तों, RCN job news channel में आपका हार्दिक स्वागत है। आप देख रहे हैं 30 जुलाई की प्रमुख खबर। पहली खबर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की RO ARO भर्ती 2020-21 के विज्ञापन को लेकर है। विज्ञापन 2020 में जारी होगा या नहीं, या विज्ञापन 2021 में जारी होगा, पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। दूसरी बड़ी खबर उत्तर प्रदेश बीएड प्रवेश परीक्षा 2020 को लेकर है, जिसे अभ्यर्थी स्थगित करने की मांग कर रहे हैं। परीक्षा 9 अगस्त 2020 को प्रस्तावित है। पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है, वीडियो को आप पूरा देखते रहिए। सबसे पहले हम बात करेंगे बीएड प्रवेश परीक्षा 2020 को लेकर। बीएड प्रवेश परीक्षा 2020 का आयोजन 9 अगस्त 2020 को होना है। कोरोना की इस महामारी में बीएड प्रवेश परीक्षा का आयोजन 9 अगस्त को होना सही नहीं है। इसको लेकर सीएमपी डिग्री कॉलेज के पूर्व छात्र संघ अध्यक्ष करण सिंह परिहार ने राज्यपाल आनंदीबेन पटेल को खून से पत्र लिखा है। मांग की है कि परीक्षा को अभी न कराया जाए। यदि वर्तमान में परीक्षा कराई जाती है तो लगभग चार लाख पचास हजार छात्रों पर कोरोना संक्रमण का खतरा हो जाएगा। न माने जाने पर वह आत्मदाह करेंगे, ऐसा सीएमपी डिग्री कॉलेज के पूर्व छात्र संघ अध्यक्ष करण सिंह परिहार का कहना है। आपको बता दें कि 9 अगस्त 2020 को जो परीक्षा का आयोजन कराया जा रहा है वह सही नहीं है, क्योंकि सेंटर इतने दूर बना दिए गए हैं। अगर जिले में सेंटर होता तो अच्छी बात थी, परीक्षा का आयोजन हो जाता किसी तरीके से, लेकिन 500 किलोमीटर, साढ़े पाँच सौ किलोमीटर, साढ़े तीन सौ किलोमीटर दूर सेंटर बनाया गया है। लड़कियां कैसे पहुंचेंगी, लड़के कैसे पहुंचेंगे, लड़कियों के साथ उनके गार्जियन होने चाहिए, जिसकी स्थिति परिस्थिति सही नहीं है वह क्या करे। और सेंटर पर व्यवस्था की गई है कोरोना संक्रमण से बचाव की, लेकिन रास्ते में नहीं की गई है। तो इसके मद्देनज़र परीक्षा को स्थगित किया जाना चाहिए। अगर परीक्षा स्थगित नहीं होती है तो महा आंदोलन होगा, इसकी चेतावनी भी दे दी गई है सरकार को। अब सरकार को इस पर जल्द से जल्द निर्णय लेना चाहिए। पाँच दिन का अल्टीमेटम दिया गया है। दूसरी खबर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की RO ARO अर्थात समीक्षाधिकारी और सहायक समीक्षाधिकारी भर्ती 2020 के विज्ञापन को लेकर है। कई प्रतियोगी छात्रों ने इसके संबंध में जानकारी मांगी थी और मेरे द्वारा आपको बहुत पहले ही बताया गया था कि आयोग से जानकारी करने के बाद मैं आपको अवगत कराऊंगा। मुझे जानकारी प्राप्त हो गई है। आज मैं आपको बताऊंगा कि विज्ञापन इस वर्ष आएगा या नहीं, या 2021 होने वाला है। देखिए, जो हमसे बताया गया है, जो मुझे जानकारी प्राप्त हुई है, उसी जानकारी के आधार पर मैं आपको जानकारी दे रहा हूं। यह खबर किसी भी समाचार पत्र में छपी नहीं है। जो मुझे जानकारी प्राप्त हुई है उसी के आधार पर मैं आपको जानकारी दे रहा हूं। मैं आपको बता दूं, जो मुझे जानकारी प्राप्त हुई है कि जब तक RO ARO 2016 की परीक्षा नहीं हो जाती है तब तक इसके संबंध में चर्चा करना सही नहीं है। उनका कहना है कि नवंबर माह तक विज्ञापन जारी नहीं होगा, उसके बाद विचार किया जाएगा। तो उनकी बातों से जो मुझे लगा कि दिसंबर या दिसंबर के बाद ही विज्ञापन जारी होगा। आप मानकर चलिए कि फरवरी मार्च भी जा सकता है।
तो मार्च के पहले पूर्ण संभावना की विज्ञापन जारी हो जाएगा, लेकिन नवंबर तक इसके बारे में चर्चा करना सही नहीं है कि आप विज्ञापन जारी होगा। सबसे पहले फोकस है आयोग का RO ARO 2016 के एग्जाम पर। तो आप सभी हमारे साथ जुड़े रहें, आगे जानकारी मुझे प्राप्त होगी जो इस चैनल के माध्यम से आपको दी जाएगी।